Hello everyone, आप सभी को करने के डिम में स्वागत है बच्चे आज हम लोग कलेंगे Class 8 Maths NCIT Chapter 10 Exponents and Power Examples 10.2 यानि Example 10.2 10.2 एक्सरसाइस से पहले जो भी Example के कोश्चन से दो कोश्चन से छोटा सा है देख लो conceptual वीडियो है समझाओगे तब 10.2 आच्छा से बना पाओगे और इसके पहले मैं एक introduction के वीडियो बना आए हूँ 10.2 के लिए यानि 10.2 के लिए जो भी आपको कौशप requirement है उससे related मैंने वीडियो बना आए हूँ वो भी हमें description में लिंक दे रहा हूँ से लेकर 7 तक already कर चुका हूँ examples के वीडियो में ठीक है अब आते हैं question number 8 क्या कह रहा देखिए समझे पहले express the flowing numbers in standard form आपको किसमें बदलना है standard form में बदलना पड़ेगा actually क्या है ये एक इतना छोटा सा number है ये छोटा हमारा number को हम लोग ऐसे लिखते नहीं है इसी लिए इस number को हम लोगो standard form में बदलना पड़ेगा उसी परकार ये बड़ा number है ये point में तो छोटा है ये बड़ा है standard form क्या होता है आपको मैंने बताया इससे पहले इंट्रोडेक्शन वाला वीडियो में नहीं है तो आप देख लो इपर फीर से में बता देता हूँ इसको standard form को किसी भी number को छोटा या बड़ा को इस तरह से लिखा जाता है ये into 10 to the power m के respect में यहाँ पर वेर अगर हम अगर बात करें यहाँ पर क्या होगा तो आप आसानी से कह सकतो यह जो है न वो बिलंग करता 0 से बड़ा और हमारा 9 से और 9 से छोटा यह value होगा और यह जो हमारा m होगा यह integer number होते हैं क्या होगा? integers number होते हैं यानि इस form में आपको लिखना पड़ेगा इस number को, यह हमारे standard form में नहीं है चलिए हम कैसे लिखते हैं आपको हम समझा चुके हैं, फिर भी यहाँ पर हम लोग solution करते हैं, पहले वाले solution कर रहे हैं 0.00000035 तो यह काम कर सकते हैं बाबू इस point को remove कैसे किया जा सकता जैसे, जैसे माल लेते हैं मैंने बोला कि 2.38 है तो इसको point को remove करने के लिए क्या लिखो कि 238 लिख लेंगे इस point के बदले में नीचे हम लोग लिखते हैं 1 और point के बाद कितने digit है, देखो 2 digit है तो 2 0 यहाँ पलगा देते हैं इसको बोलता है remove अपे point तो उसी परकार पहले हम हम इसका remove करेंगे point को तो देखो इसको लिखने के लिए हम क्या करेंगे क्योंकि ये दोखो 35 से पहले जो भी number होगा वो 00 हो जागा अगर point हट जाएगा, इसलिए उसको नहीं लिखा जाता क्योंको meaningless होते है तो हमारे बन जागे यहाँ पर भाई मेरा 35 और पोसिस करते हैं, तो देखो 35 को divided हम क्या कर सकते हैं 60 तो 10 to the power इसको हम लोग 6 लिखेंगे, ओके उसके बाद हम क्या करेंगे, इस number को उपर क्यों ले जाएंगे, तो हमने सिखा है, कि अगर positive power में रहेगा तो negative और negative में पोसिटिव, तो इसको आप लिखोगे, तो क्या हो जाएगा हमारा 35 into 10 to the power minus 6 चलिए, अब हम क्या करते हैं देखिए, यह हमारा standard form में नहीं है यह हमारा 0 and 9 के बीच में होना चाहिए लेकिन यह 35 है, तो एक के बाद हमको यहाँ point लगाना होगा, और point लगाने के लिए मैंने आपको बोला गए negative है, तो decrease कर जाएगा, एक के बाद यहाँ लाना point, इस पर एक डिज्डिया बालत एक decrease कर जाएगा, इसको लिखोगे तो आप क्या लिखोगे, 3.5 into 10 to the power minus 5, तो आपके answer हो जाएगे यह, ठीक है, question number 1 का, अब आते हैं question number 2 को solve करते हैं, ठीक है question number 2 में, जो भी यहाँ पर आपका question से, यह bigger number है question number 2 में, जो दिया है, मैं एक बाद उतार लेता हूँ, यहाँ पर, ताकि आपको confusion ना हो, 4, 0 5, और हमारे पास 4 times 0 है, ओके, 4 times 0 इस bigger number को लिखने के लिए सबसे पहले देखो, आप ऐसे लिख सकते हो कि 4, 0, 5 into यह 4, 0 के बदले मा आप लिखना 10 to the power 4, ओके अब आप क्या करना है, कि मेरे को पता है कि point 1 के बाद इधर होना चाहिए, यहाँ पर point होना चाहिए इसका मदलब पर दो डिजिट का point लगाने के हम दो बढ़ा देंगे, तो हमारा point ही है लग जाएगा, 4, 0, 5 into 10 to the power 6, ठीके, तो यह answer हो गया हमारा, ठीके standard form हो गया इन दोनों number का छोटा number को और बड़ा number को ऐसे ही आपको questions बनेंगे आईए हम लोग करते हैं, example number 9, ठीके, और example number 9 में आपको क्या करना है express the following numbers in usual form यानि usual form में जो हम लोग number लिखते हैं उस form में आपको लिखना है तो देखो भाई, इसको लिखने के लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले मैं ऐसा लिख सकता हूँ 3.52 और ये 10 to the power 5 का मतलब है 5-0, तो आप ऐसे लिखो क्या लिखेंगे हम 5-0 क्या लिखेंगे 3, 4, 5 लेकिन इस point को मुझे हटाना पड़ेगा क्लियर है, इस point को हटाने के लिए हमारा क्या करते हैं ये 2 point हटाना मेरे को ठीक है, अच्छा इसको एक काम करते हैं आप आसा नहीं समझ में आएगा और बढ़िया तरीके से आप इसको ऐसे लिखो पहले 3.52 जो है इसको आप लिखो है ना, इन्टू 10 to the power 5 एक बार लिख लेते हैं आप एक काम करो 3.52 के बदले मां आप लिखेंग point को remove कर लेंगे 3.52 लिख दिये हैं और इसके बाद ये जो point है इस point को remove करने के लिए point के बदले मान उसका 2 digit है तो 2 0 clear है, और इन्टू यहाँ पर हम क्या कहेंगे 10 to the power 5 नाउ, आप एक काम करो 3.52 है ना, और ये 10 to the power 5 है इस number को उपर कियो ले जाओ तो आपके पास 10 to the power minus 2 हो जाएगा अब हमको पता है कि ये बेस सेम है तो power को add कर देंगे तो हमारा बन जागे का 3.52 into 10 to the power 5 plus minus 2, तो हमारा कितना हो जाएँगे 3, यानि हमारे पास 3.52 और 10 to the power 3 तो आप यहाँ लिख लोगे 3.52 और 3 times 0 तो ये usual form हो गया हमारा 3.52 into 10 power 5 था clear है चली, अब हम क्या करते है question number 2 9 का question number 2 को solve करते है ये बोला गये 7.54 into 10 power minus 4 तो आप क्या करना 7.54 हमारा दो number का है न 7.54 into 10 to the power minus 4 है हम इसको क्या करते है देखो 7.5 को पहले हम हटा लेंगे तो यहाँ आप हमार क्या लिख लेंगे 7.54 और divided कर लेंगे हम ये नीचे में लिखेंगे 100 point के बदले में 1 और point के बाद 2 digit है तो 2 0 into हमारे पास 10 to the power minus 4 इसको आप एक काम करते है हम नीचे वालो जो भेलू है उपर लेके चल जाएंगे तो ये 10 to the power minus 4 उपर चला जाएगा तो 10 to the power कितने बन जाएगे minus 2 तो हमार क्या बनेगा 7.54 और 10 to the power minus 6 है ठीक है तो हमारा इसको आप क्या लिख सेक्ट हो 7.54 और 6 0 है ना इसको नीचे लेके आ जाएंगे तो हमार पास बन जाएगे 6 0 तो 3, 2, 5, 1, 6 अब हम 6 0 को यहां पर करेंगे 1, 2, 3 तो हमार पास 4, 5, 7 और एक वो 4 हुआ 5 होगे 6 के बाद पॉइंट लगा लेना है तो 0.000754 यह standard form हो जाएगा इसका चलिए हम next करते है और next question जो हमारा है 9 का यह 3 into 10 पर minus 5 तो आप इसको क्या करो 3 into 10 to the power minus 5 किलियर है हम इसको लिखेंगे कैसे OC परकार लिखेंगे 3 और नीचे में लेके आ जाएंगे तो हमार कितना हो जगा 10 to the power 5 किलियर है इसको एक बार आप असानी से यह से लिख सकते हो थोड़े examiner को समझ में आ जाएगा 3 और sorry यहां पर हमारे 1 और 5 0 लिख सकते हैं क्या लिखेंगे 1, 1, 2, 3, 4, 5 आप देखिए 5 के बाद लगाएंगे 0, 2, 3, 4, 5 5 के अधर point लगा लिए तो हमारे यह हो गया उम्मिद करते हैं चीजों का आप समझ गया होंगे है ना तो example मैंने आपको समझा दिया 10.2 अगला exercise के question 10.2 को बनाएंगे वीडियो बने रहने के लिए हमारे चेनल में बने रहने के लिए हमारे वीडियो को सब्सक्राइब करें अपने दोस्त को शेयर करें लाइक करें ग्रूप में भेजिए पहुचाएं लोगों को उसको benefit मिलेए धन्यवाद